फ्रेंड्स, आज हम मेष संक्रांति 2022 का फलादेश देखेंगे। सूर्य जो है वो <clears throat> 14 अप्रैल 2022 को मेष राशि में प्रवेश करेंगे। सूर्य का मेष राशि परिवर्तन का जो बारह राशि है उन पे क्या प्रभाव पड़ेगा और देश काल पे क्या प्रभाव पड़ेगा ये हम देखेंगे। सूर्य यहाँ चौदह तारीख को जो है मेष राशि में आ जाएगा और यहाँ पे राहु पहले से स्थित है, क्योंकि राहु जो है बारह बारह तारीख को ही मेष राशि में प्रवेश कर चुके हैं। तो यहाँ पे सूर्य ग्रहण की स्थिति बनेगी, साथ में बुध भी है। तो जब भी मेष राशि में सूर्य राहु का योग बनता है तो ये जो योग होता है वो देश की, देश के जो नेता होते हैं, शीर्ष स्तर के नेता होते हैं, उनके लिए ठीक नहीं होता है। साथ ही ये प्रजा और शासकों में टकराव की स्थिति पैदा करता है। यहाँ पे जो है मंगल और शुक्र का योग बनता है कुंभ राशि में, शनि की राशि में। ये जो योग है वह आर्थिक आर्थिक जो योजनाएं बनती हैं, जो भी देश की प्रगति के लिए जो योजनाएं बनती हैं, उनमें जो है रुकावटें पैदा करेगा, क्योंकि यहाँ पे केतु का संबंध बनता है आ, मंगल और शुक्र से, जो कि रुकावट का कारण है। जो कर्क राशि है वो प्रजा की राशि होती है, तो यहाँ पे बृहस्पति की फिफ्थ दृष्टि पड़ेगी, जो कि देश के लोगों के लिए, प्रजा के लिए शुभ रहेगी। राजनीतिज्ञों के लिए ये समय काफ़ी कठिन समय, चैलेंजिंग टाइम कहा जा सकता है। और शनि इस समय मकर राशि में है और शनि का मकर राशि में होना, स्थिर राशि में होना, पृथ्वी राशि में होना अपने आप में ही एक समस्या का कारण है। यद्यपि शनि अपनी राशि में होते हैं यहाँ पे, लेकिन स्थिर राशि है, पृथ्वी राशि है और नेगेटिव राशि होती है, तो ये समस्याएं पैदा करती है। देश में <clears throat> परिवर्तन का संकेत है ये, और आर्थिक समस्याएं भी देता है। यहाँ पे आर्थिक समस्याएं भी दिखाई देती हैं। आर्थिक समस्याएं तो वैसे भी दिखाई देती हैं क्योंकि महंगाई बढ़ती जा रही है, युद्ध की स्थिति, चारों तरफ गृह युद्ध की स्थिति, तख्ता पलट, ये सब समस्याएं जो है, महामारी, ये सब समस्याएं जो हैं महंगाई को जन्म दे रही हैं। तो आर्थिक समस्याएं तो वैसे भी होनी ही हैं। तो चलिए देखते हैं सूर्य का जो ट्रांजिट है मेष राशि में, वो बारह राशियों के लिए कैसा रहेगा। ये जो है 14 अप्रैल से 13 मई तक का है 2022 फलादेश जो है ये। तो मेष राशि वालों के लिए कैसा रहेगा? मेष राशि वालों की कुंडली में क्योंकि सूर्य के साथ राहु बैठे हुए हैं तो समस्या कारक है ये। यद्यपि स्वास्थ्य संबंधी समस्याएं नहीं दिखाई देती, लेकिन फिर भी वाहन से चोट का भय है तो सावधान रहने की ज़रूरत है। और निजी लोगों से आपकी अनबन हो सकती है। अगर आप इस समय झगड़ों से, तनाव से दूर ही रहें वही अच्छा है। और धोखा मिलने की भी संभावना है तो आपको सतर्क रहने की ज़रूरत है। यहाँ पे आपके चंद्र जो है सिंह राशि का है तो संतान सुख की संभावना भी बनती है। वृषभ राशि वालों के लिए जो है ये जो है बारहवें घर में बनेगा योग, ग्रहण योग। तो यहाँ पे जो है बारहवां घर जो होता है आँखों का भी होता है, तो आँखों से संबंधित समस्या हो सकती है, निजी लोगों से अनबन हो सकती है। मित्र इस समय सहायता कर सकते हैं क्योंकि ग्यारहवें भाव में जुपिटर बैठा हुआ है। स्त्री पक्ष से परेशानी हो सकती है, मानसिक परेशानी तो होगी ही। फिर है आपका मिथुन राशि। मिथुन राशि के लिए जो है ये योग बनेगा ग्यारहवें हाउस में। तो ग्यारहवें घर में तो ज़्यादा परेशानी नहीं देता, फिर भी मेंटल टेंशन ज़रूर देगा। और स्त्री पक्ष से भी परेशानी हो सकती है। यहाँ पे सेहत तो ठीक रहेगी और लेकिन थोड़ा खर्चा अधिक हो सकता है। मित्र और परिवारजनों से सुख मिलेगा। संतान हेतु संतान से संबंधित कुछ खर्च हो सकता है, खर्चा बढ़ सकता है। फिर है आपका कर्क राशि। कर्क राशि में जो योग योग बनेगा ये दसवें घर में आ जाएंगे आपके सूर्य और राहु। तो यहाँ पे जो है आपको वायु से संबंधित रोग हो सकते हैं, शरीर में किसी भी तरह का दर्द हो सकता है। यहाँ पे आपको राजपक्ष से लाभ और कारोबार में भी सही रहेगा, ठीक ठाक रहने की संभावना है। यात्रा में कष्ट हो सकता है। साथ ही आपका अगर कोई पुराना किसी से झगड़ा वगड़ा हो तो उससे सावधान रहें। सिंह राशि, सिंह राशि के लिए जो ये योग बनेगा, नवम भाव में सूर्य आ जाएंगे आपके। नवम भाव में जब सूर्य आएंगे तो आपका जो है आमदनी तो दिखाता है लेकिन व्यय अधिक दिखा रहा है। और जो मित्र हैं, बंधु हैं, उनसे आपके जो परिवारजन हैं उनसे कोई कष्ट हो सकता है आपको। लड़ाई झगड़े विवाद से दूर रहें। स्त्री पक्ष से चिंता हो सकती है। कारोबार में भी थोड़ा सा कमी या कमजोरी हो सकती है। कन्या राशि, कन्या राशि वालों के लिए जो ये योग बनेगा अष्टम भाव में बनेगा। तो यहाँ कोई अष्टम भाव आपका गुप्त भाव, गुप्त सीक्रेसी का भाव होता है, तो यहाँ पे आपको कोई सीक्रेट कोई टेंशन है वो हो सकती है भाई से, मित्र से। यहाँ पे जो है सेवेंथ हाउस में जुपिटर है तो आपको स्त्री पक्ष से सहयोग मिलेगा और आपका बिजनेस भी ठीक ठाक चलेगा। तुला राशि जो है <clears throat> नेक्स्ट है तुला राशि। <clears throat> तुला राशि में जो है आपके सेवेंथ हाउस में बनेगा तो तनाव तनाव की स्थिति पैदा हो सकती है पत्नी से, और घरेलू वाद विवाद झंझट से बचना चाहिए ताकि ताकि अपने परिवारजन के लोगों से भी बहस में ना पड़े। सेहत बाकी ठीक रहेगी। वृश्चिक राशि, वृश्चिक राशि वालों के लिए जो है यह जो सूर्य का गोचर होगा वो मेष राशि में होगा, वो होगा इनके छठवें भाव में। और छठवें भाव में जो गोचर होता है वो आर्थिक संकट दे सकता है, मानसिक परेशानियाँ बढ़ा सकता है और आपके बिजनेस में कुछ फेरबदल हो सकते हैं। धनु राशि वालों के लिए जो होगा ये परिवर्तन जो है फिफ्थ भाव में होगा, तो यहाँ पे क्रोध आपका बढ़ सकता है, व्यय बढ़ सकता है, चोरों से सावधान रहने की ज़रूरत है। स्त्री पक्ष से कष्ट की संभावना बनती है। यात्रा सुखद रहेगी, कार्य कार्य में लाभ हो सकता है, संपत्ति का सुख मिलेगा। ये है आपका धनु राशि। धनु राशि के त्रिकोण में आ जाएंगे। सूर्य धनु राशि के त्रिकोण में वैसे अच्छा फल देते हैं, राहु के कारण आपका क्रोध और टेंशन बढ़ सकता है। मकर राशि वालों के लिए जो होगा, मकर राशि वालों में के लिए साढ़े साती चल रही है और शनि आपकी राशि में बैठे हैं। और फोर्थ हाउस में सूर्य का आना टेंशन हो सकता है। यहाँ नेत्र में पीड़ा हो सकती है, पेट से संबंधित कोई समस्या हो सकती है। कारोबार में सुधार की संभावना दिखती है। कुंभ राशि वालों के लिए जो सूर्य का परिवर्तन होगा वो तीसरे घर में आ जाएंगे उच्च की राशि में, तो ये अच्छा परिणाम देगा। लेकिन राहु के होने से किसी भी तरह के संक्रमण से बचना चाहिए। आय तो होगी लेकिन व्यय भी काफ़ी रहेगा, और लेकिन आपके जो मित्र हैं, रिश्तेदार हैं, उनसे आपको सहयोग मिलेगा और आपके जो विरोधी पक्ष है वो कमज़ोर होंगे। स्त्री पक्ष से भी लाभ होने की संभावना है। मीन राशि वालों के लिए जो ये परिवर्तन होगा दूसरे घर में होगा, तो यहाँ पे समस्या हो सकती है, बिजनेस में भी समस्या हो सकती है, स्त्री पक्ष से भी कष्ट मिल सकता है, टेंशन हो सकती है, संतान से संबंधित समस्या हो सकती है, मित्रों से, रिश्तेदारों से किसी भी तरह के झगड़े वाद विवाद से बचना चाहिए। बाकी आर्थिक स्थिति ठीक ठाक रहने की संभावना है। तो फ्रेंड्स ये था मेष संक्रांति का बारह राशियों पे क्या असर होगा। अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो इसे लाइक और सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। Thank you.